पेशेंट्स में से रगलोली पूछते हैं कि दॉक्टर साब आप हमें ऑस्ट्रियो अथ्राइटिस नीज की दबा तो दे रहे हो पर हम और क्या कर सकते हैं कि इसमें हमें जल्दी से जल्दी आराम आए और हम नी रिप्लेस्मेंट सरजरी से बच सके तो मैं आपको चार सिंप बताऊंगा जो की होंपैथिक दबाई के साथ करनी बहुत जरूरी है और इसको अगर आप करते हूँ तो आपका जो ऑस्ट्रियो थैटिस नीज का जो प्रॉब्लम है वो काफी हद तक बैटर हो जाता है और आगे नहीं बढ़ता नीज का डिजनेरेशन और पेशेंट को सि आपने लिम्ब को उठाऊँगे लाफ व थाओंगय और तब तक ऊपर रखोगे जब तक आपको थकान फील नी होती ठीक है और जब आपको थकान फील हुती है उस लेड़ में तहाँ इसे दीरे से नीचे करदोगे और दूसरी लेग को उठाऊगे और तक आपको इसमें तो इस तरह ये पहले हैं तुस्तरी एकसाइज में आप बेसिकली दिवार के साथ खड़े हो गया ठीक है और आप अपने पैर को ऐसे उठाओ गया है कि दिवार के साथ इसलिए खड़े हो रहे हैं हम ताकि इनकेस बैलेंस खराब हो तो आपको दिवार का सहरा मिलजर और इस तरह आप पोशिश आप रखोगे आपने पैर को उपर जब तक के रख सकते हो और फिर दूसरे पाव को पर हो गया है ठीक है यह दूसरी एकसाइज है और यह दोनों अकसाइज बता है दोनों दर्दस किनेट करनी है तीसरी एकसाइज यह है कि आप बेसिकली बैड में लिटोगे और अपने घुटनों के नीचे आप एक टावल तॉलिया उसको रोल करके रख लोगे और अपनी सबसे पहले राइट को गुटने से दबाओगे आप लेटे वह हो और आपका टावल रोल करके आपके राइट गुटने के नीचे है और आप गुटने को बैड की तरफ मतलब गद्दे की तरफ दबाओगे और जब तक कि आपके आपको थकान उस उस लैग में राइट लैग में थकान ही मिसूस होती तब तक आप आप और फिर उसका फिद्वा राइट में आ जाओगे तो इस तरह से आप करोगे तो यह आपकी तीसरी एक्साइज होगी चौती एक्साइज करोगी आप बैड में लेट होगे सीधा और सबसे पहले आपने राइट लैग को उठाओगे जितना उठा सकते हो सीधा राइट करनी है और दिन में आएक एक बार आप करते हो तो बहुत है एंड डिस रेली हैं थैंक्यू बार लाज